ज्योतिष शास्त्र कहता है कि कुंडली में कुल नौ ग्रहों के प्रभाव से समय अच्छा या बुरा होता है माना जाता है कि गुरु ब्रहस्पती सुख, समरिद्धी, सौभाग्य धन का कारक है हिंदू धर्म में गुरु ग्रह को सबसे मजबूत और शक्तिशाली ग्रह बताया गया है यदि किसी जातक की कुंडली में गुरु ब्रहस्पती ग्रह केंद्र में विराजमान है या मजबूत स्थान पर बैठे हुए हैं तो बाकी ग्रहों का कोई नेगिटिव असर नहीं पड़ता पर क्या आप जानते हैं कि गुरु ग्रह जल्दी वक्री होने वाले हैं यानि अपनी चाल बदलने वाले हैं ऐसे में कुछ राशियों पर इसका अच्छा और बुरा असर पड़ेगा इसके लिए हमने हरिद्वार के विद्वान जियोतिशी पंडित शशांक शेखर शर्मा से बातचीत की उन्होंने बताया कि 9 अक्टूबर से 5 फरवरी 2025 तक गुरु ग्रह वरिश राशी में उल्टी चाल चलेंगे किन राशियों के लिए ये अच्छा और बुरा होगा? आईए जानते हैं मिथुन राशिय की अगर बात करें तो यहाँ पर भस्पती द्वादश भाव पर हैं और सब्तमेश भी हैं और कर्मेश भी हैं प्रोफेशन और सब्तमेश अर्थात या तो अपना कारे या फिर विभा का इस्थान होता है सब्तम्भाव तो इनसे संबंदित ब्रस्पती यहाँ पर लाब देंगे अगर आप अपने जोग के लिए अपने कारे के लिए विदेश जाने क्या प्रियास कर रहे हैं तो आकस्मिक आपको वीजा लग सकता है अचानक से आपको ओफर आ सकता है भाहर से हाँ लेकिन जब शब्तमेश बारवे घर पर होता है तो आपको अपने जीवन साथी के साथ सम्मंदों में समस्या आती है तो उसके लिए मिठुन राशी वालों को ध्यान लखना होगा विभा के लिए यह समय अच्छा नहीं है करक राशी की अगर बात करें करक राशी से लाव इस्थान पर है तो लाव इस्थान पर द्रस्पति का गोचर आपको आकस्मिक धनलाब के योग दे रहा है आकस्मिक धनलाब आपका वो होगा जो आपका अच्का हुआ था रुका हुआ था रुका हुआ थन अवश्य ही वा तो अचानक से आपको स्वास्थे में समस्या देंगे विशेश रूप से पेट की दिक्कत आपकी बढ़ने वाली है। में राशी से तृत्य भाव पर है तो आपके भाई भैन मित्र उनसे आपके सम्मंद खराब हो सकते हैं या फिर उनको कोई न कोई शाररी कस्ट हो सकता है जिस वज़े से आपके और उनके बीच में दूरी बने या आपकी और उनकी बात्चित कम हो जाए। तो मित्र भाई भै पर अश्टम भाव और तृत्य भाव का यहाँ पर स्वामी ब्रस्पती है तुला राशी से भाई भेन, मित्र और किसी अन्य संबंदी जो आपके साथ उम्र में समान हो, समतुले हो, वो आपको या उसके साथ संबंदों में कोई ऐसी बात पता लगेगी, जो नहीं पता होगी आपको यह जानकारी कैसी लगी? हमें कमेंट करके जरूर बताएं